नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल tiwari jyoti में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं कि जिस तरह आप रोज़ाना ऑफिस जाते हैं और अचानक से कभी आप देखें कि सांप आपका रास्ता काट रहा है, तो शकुन शास्त्र के अनुसार इसका क्या सही अर्थ है, ये हमें क्या दर्शाता है और इसका हमारे जीवन से क्या जुड़ा हुआ संकेत है, आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाली हूं। दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा, साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो दोस्तों, अगर आप ऑफिस के लिए कहीं जा रहे हैं और रास्ते में आप देखते हैं कि एक सांप आपका रास्ता काट देता है, तो इसका क्या मतलब होता है। दोस्तों, यहाँ पे दो कंडीशन निकलती है। अगर आप अपने सांप को देख रहे हैं कि वो सांप आपके दाहिने हाथ की तरफ से रास्ता काट रहा है, तो यह अच्छा संकेत होता है। यह इस बात का संकेत करता है कि आप जो भी कार्य के लिए जा रहे हैं या फिर करने वाले हैं, उस कार्य में आपको अवश्य ही सफलता मिलेगी, उसमें कोई भी रुकावट नहीं आएगी। लेकिन दोस्तों, जब आप ऑफिस जा रहे होते हैं या कहीं दूसरी जगह जा रहे होते हैं और सांप आपका दाहिने हाथ से बाएं की तरफ जा रहा है, तो समझ जाइए कि सांप इस बात का संकेत कर रहा है कि आप जो भी कार्य करने वाले हैं या फिर करने जा रहे हैं, उस कार्य में आपकी काफ़ी रुकावटें आएंगी, तभी जाकर वह कार्य पूर्ण होगा। तो दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्ण जय महाकाल लिखकर जरूर बताएं।